नमस्कार दोस्तों, तीज त्यौहार धर्म चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में एक विशेष जड़ी बूटी के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं, जिसे आपने शायद पहले नहीं सुना होगा। यह जड़ी बूटी जमीन पर उगने वाली एक खास तरह की घास है। इस संसार में कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो काम की न हो। कुदरत की अनमोल खजाने में ऐसी विशिष्ट प्रकार के गुणों वाली जड़ी बूटियां मौजूद है जिसके बारे में हमें जानकारी नहीं होती। यह जड़ी बूटियां मनुष्य जीवन के कई प्रकार की बीमारियों को दूर करती हैं। आज हम आपको जो जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसका नाम है चांगेरी। चांगेरी को खट्टी मीठी घास भी कहा जाता है। इसके पत्तों का स्वाद खट्टा मीठा होता है और इन्हें खाने से कई प्रकार के स्वास्थ्य लाभ होते हैं। आज हम आपको एक फिर से नहीं और महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। यह जो जमीन पर फैला हुआ खासकर पत्ता आप देख रहे हैं, यह कोई आम वनस्पति नहीं है। हमारे घर के आंगन में भी हो सकती है और हमारे खेत में खरपतवार के रूप में भी हो सकती है, लेकिन पहचान न होने के कारण हम इसे नहीं जान सकते। दोस्तों, ऐसी ही एक चमत्कारिक गुणों वाली जड़ी बूटी है चांगेरी। यह घास कोई आम घास नहीं है। यह खट्टी मिट्टी कहां से? इसे टीम टीम पत्र जोड़े में लगते हैं और इसके पत्तों की सब्जी बनाकर लोग चीजों से खाते हैं। इसके पत्तों का स्वाद खट्टा मीठा होने से लोग इसे खट्टी मीठी का स्पीड कहते हैं। यह घास बहुत खूब मिलती है और बरसात के बाद यह सभी जगह पर बड़ी आसानी से रुक जाती है। जो आप जमीन पर फैली हुई यह खास देख रहे हैं, यह खट्टी मीठी कहां से, जिसे चांगेरी से जानते हैं। इस खास रूपी जड़ी बूटी को आपने अवश्य ही पहचान लिया होगा दोस्तों। यह घास नशा छुड़ाने की सबसे बड़ी प्रॉब्लम और की एक अवसर दी है। नशा चाहे शराब का हो, भांग का हो या गांजे का, किसी भी प्रकार का नशा हो, इस चांगिरई के प्रयोग से नशे की लत छूट जाती है। यह नशा करने वाले व्यक्ति नशे की लत से, आदत से पूरी तरह बर्बाद हो जाता है, साथ ही अपने परिवार को भी प्रभावित कर देता है। तो दोस्तों, हम इस तीन पत्तियां कांस्य नहीं चांगिरई के प्रयोग से नशा छुड़ाने की विधि आपको बताएंगे। इससे पहले जान लेते हैं इस दिन पत्तियां कहां के आयुर्वेदिक गुण और फायदे के बारे में। तो आज हम इस खट्टी मीठी ग्लास के बारे में एक बात करेंगे। दोस्तों, यह घास जमीन पर फैलता है एक हफ्ते के रूप में और बहुत फैलाव होता है। इस पर तीन तीन पत्र लगते हैं और पीली रंग की पुष्प होती है। इसकी एक दूसरी प्रजाति भी पाई जाती है जिस पर गुलाबी रंग की सुंदर पुष्प लगते हैं। इस खास का नाम है चांगेरी को। इसे दिन पत्तियां कहां तो कोई सीख खट्टी मिट्टी कहां से भी जानते हैं। दोस्तों, अगर आपको जड़ी बूटी की जानकारी अच्छी लगती है तो अभी लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस प्रकार की जानकारी अक्सर हमारे चैनल पर आती रहती है। यह और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। तो चांगिरई के बारे में विस्तार से, यह चांगेरी का कहां से कई प्रकार के अवश्य यह गुणों से भरपूर होता है।
अगर आपके आसपास में या आपके खेतों में यह कहां पाया जाता है तो आप इस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि इसकी जानकारी आपको एक न एक दिन में काम आएगी। दोस्तों, नशा छुड़ाने में मददगार चांगेरी की सबसे बड़ी खासियत है कि यह नशा छुड़ाने में बेहद कारगर है। चाहे वह शराब का नशा हो या भांग गांजे का, इसके ताजे पत्तों का रस निकालकर रोजाना आधा गिलास पीने से नशे की आदत छूटने लगती है। नशा करने वाले व्यक्ति को यह रस नियमित रूप से पिलाने से उसकी नशे की लत धीरे धीरे खत्म हो जाती है। सिर दर्द एक ऐसी समस्या है जो कभी न कभी किसी को होता ही है। अगर किसी को सिर में दर्द होता है तो इसके पत्तों को पीसकर इसका लेप बनाकर माथे पर लगाएं, कुछ ही समय में जल्दी से आराम हो जाता है। अगर किसी को आधे सिर में दर्द होने पर इसके ताजे पत्तों का रस निकालकर उस नाक में डालें जिस तरफ दर्द हो रहा हो, इससे दर्द हमेशा के लिए ठीक हो जाता है। तो इसके अतिरिक्त अगर किसी को खांसी, बलगम या कफ की समस्या होती है तो इसके ताजे पत्तों का रस निकालें और इसमें थोड़ा पानी मिलाकर दो दो बूंद नाक में टपकाने से भी यह समस्या ठीक हो जाती है। दोस्तों, इस चांगिरई के पत्तों का स्वाद बहुत ही खट्टा, मीठा और लाजवाब होता है। इसके पक्ष की अगर आप सब्जी या चटनी बनाते हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। अगर घर में छोटे बच्चे हैं और पाचन शक्ति कमजोर हो, इन्हें भूख न लगती हो, तो ऐसे में तो इस चांगिरई के पत्तों के साथ अदरक और पुदीना मिलाकर चटनी बनाकर खिलाइए। यह चटनी बहुत टेस्टी बनेगी और बच्चों की पाचन शक्ति मजबूत बनेगी। इसके अलावा इसके पत्तों की सब्जी बनाकर कुछ दिनों तक लगातार खाने से आंतों में जो इन्फेक्शन होता है यह भी ठीक हो जाता है। इसे कमजोर पाचन शक्ति भी मजबूत बनती है। अगर सब्जी बनाकर ना खाए तो इसके ताजे पत्तों का रस निकालकर 10 से 15 मिनट की मात्रा में खाली पेट सेवन करें। इसके ताजे पत्तों का रस निकालकर मिश्री मिलाकर कुछ दिनों तक लगातार सेवन करने से महिलाओं में होने वाली अधिक बिल्डिंग की समस्या दूर होती है। इसके अतिरिक्त सफेद पानी की समस्या में भी आराम होता है। जिन लोगों को और बवासीर की समस्या है, बवासीर में खून आ रहा हो, तो ऐसे में इसके चांगराई पत्तों की सब्जी का कुछ दिनों तक लगातार सेवन करें, जल्दी से आराम मिल जाएगा। अगर किसी को यह मोटी ताजी न मिल रही हो तो यह जहां मिले वहां से लाकर सुखाकर चूर्ण बनाकर रख लें और इस चूर्ण को तीन से चार ग्राम की मात्रा में रोजाना पानी के साथ सेवन करें या इसको दस ग्राम की मात्रा में लेकर काढ़ा बनाकर पंद्रह से बीस विलय की मात्रा में पिए। यही नहीं दोस्तों, यह चांगिरई बूटी का खस्तातों के लिए भी अधिक फायदेमंद साबित होता है। मसूढ़ों और दांतों के लिए लाभदायक है। चांगेरी के पत्तों का चूर्ण बनाकर उसमें हल्दी, फिटकरी, सेंधा नमक और लौंग मिलाकर मंजन करने से हिलते हुए दांत मजबूत हो जाते हैं और मसूड़े स्वस्थ रहते हैं।
इसके साथ ही अगर आपको किसी के दांतों में दर्द हो रहा हो, दांत हिल रहे हो, तो इसके ताजे पत्तों का रस निकालकर साथ में पीटी मिलाकर कुल्ला करें। इससे जल्द ही अच्छा महसूस होगा। इसकी पत्तियां भी चेहरे की सुंदरता को भी बढ़ाती हैं। इसके लिए इस चांगेरई के पत्तों का ताजा रस निकालें और साथ में सफेद चंदन मिलाएं और इसका एक लेप तैयार करें। इस लेप को चेहरे पर लगाकर लगभग आधा घंटे के बाद चेहरे को साफ पानी से धो लें। यह प्रयोग रोजाना करने से चेहरे की सुंदरता बढ़ती है और चेहरे की झुर्रियां खत्म होती हैं। दोस्तों, नशा एक ऐसी आदत है जो चिन्ह को हो जाती है। इन्हें छुड़ाना बहुत कठिन होता है, लेकिन यह चांगेरी जड़ी बूटी नशा छुड़ाने में भी फायदेमंद होती है। इसके लिए चांगेरी के ताजे पत्तों का रस निकालकर लगभग आधा गिलास की मात्रा में नशा करने वाले व्यक्ति को रोजाना पिलाए। इसको पीने से किसी भी प्रकार का नशा क्यों ना हो, ये शराब का कुछ दिन लगातार चांगेरी का रस पीते रहने से नशे के प्रति नफरत हो जाएगी और धीरे धीरे नशे की आदत छूट जाएगी। कहा जाता है, अगर किसी बीमारी के साइड इफेक्ट के वजह से या किसी बीमारी के कारण मुंह की बदबू की परेशानी से ग्रस्त हैं, तो चांगेरी के दो तीन पत्तों को चबाने से मुंह की दुर्गंध या बदबू दूर होती है। इसके लिए चांगेरी के पत्तों को सुखाकर चूर्ण कर मंजन करने से दांत संबंधी बीमारियों से राहत मिलती है। चंगेरी का सेवन अगर सप्ताह में एक दिन भी कर लिया जाए तो यह हार्ट को सभी तरह की बीमारियों से बचा सकता है। एक अन्य रिसर्च के मुताबिक चंगेरी का साग खाने से खून में क्लॉट बनने यानी थक्का जमने का रिस्क कम हो सकता है। यह ब्लड वेसल्स को फैलाने में मदद करता है, जिससे ब्लड प्रेशर भी नहीं बढ़ता है। तो दोस्तों, यह खट्टी मीठी घास की छोटी सी मगर महत्वपूर्ण जानकारी आपको अगर हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। चांगेरी एक बहुत ही उपयोगी और बहुमुखी औषधि है जो हमारे आसपास बहुतायत में मिलती है। इसे आसानी से पहचाना जा सकता है और इसके अद्भुत औषधीय गुणों का लाभ उठाया जा सकता है। उम्मीद है कि इस जानकारी से आपको भी लाभ होगा। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।